देखिए दोस्तों, झारखंड जैक बोर्ड का जितने भी एग्जाम हुआ है 2023 में, उनका रिजल्ट का डेट आ गया है, ठीक है। बोला गया है कि मैट्रिक इंटर का रिजल्ट मई के अंत तक। आइए देखते हैं 21 मई को डेट फिक्स किया गया है और इसके संबंध में क्या बोली गई है। तो बोली गया है कि यहाँ पे कॉपियों के मूल्यांकन यानी कि कॉपी जांच को लेकर बनाए गए हैं छियासठ केंद्र। टोटल छियासठ केंद्रों पे जो है कॉपी जांच शुरू होगी। देखिए बोला गया है कि राज्य में मैट्रिक व इंटर की कॉपियां, देखिए ये तेईस तारीख का न्यूज़ है, ठीक है, तेईस अप्रैल का, और प्रभात खबर का न्यूज़ है वो भी मैं बता दे रहा हूँ। तो राज्य में मैट्रिक व इंटर की कॉपियों की जांच रविवार से शुरू होगी, ठीक है। कब से शुरू होगी? रविवार से, मतलब कि आज से शुरू हो जाएगी, तेईस अप्रैल से शुरू हो जाएगी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने मूल्यांकन यानी कि जांच करने की तैयारी जो है पूरी तरह से कर लिया है। मूल्यांकन को लेकर जांच के 19 जिलों में छियासठ केंद्र बनाए गए हैं। मैट्रिक की कॉपियों की जांच के लिए 35 व इंटर की कॉपियों के लिए 31, ठीक है। मैट्रिक जो है टोटल 35 केंद्रों पर जांच होगी और इंटर में 31 गो सेंटर बनाया गया है जांच के लिए। परीक्षा में लगभग 8 लाख परीक्षार्थी शामिल हुए थे। रिजल्ट मई के अंत में जारी करने की संभावना है, ठीक है। आइए देखते हैं। तो बोला गया है कि मैट्रिक और इंटरमीडिएट साइंस का रिजल्ट पहले जारी किया जाएगा, जिसमें जो है मैट्रिक और इंटरमीडिएट साइंस का रिजल्ट जारी किया जाएगा और आर्ट्स का जो रिजल्ट है वो बाद में आएगा। इसके बाद इंटर कला व वाणिज्य का आएगा, ठीक है। पहले इंटरमीडिएट मैट्रिक का आएगा और साइंस का आएगा, उसके बाद आर्ट्स और कॉमर्स का आएगा बाद में, ठीक है। देखिए बोला गया है कि रिजल्ट 21 मई के बाद जारी होगा, 21 मई से पहले नहीं होगा, 21 मई के बाद ही जारी होगा। आगे बोला गया है कि मूल्यांकन को लेकर सभी मूल्यांकन केंद्र निदेशक को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। ब्लैक लिस्टेड शिक्षक, सेवानिवृत्त शिक्षकों का योगदान मूल्यांकन कार्य में लेने का कहा गया है, ठीक है, लेने को कहा गया है। आगे बोला गया है कि शिक्षक की जिस विषय में नियुक्ति हुई है उसी विषय की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन करेंगे, ठीक है। शिक्षक की जिस विषय में नियुक्ति हुई है उसी विषय की वे कॉपी जांच करेंगे, दूसरे विषय की कॉपी जांच नहीं कर सकते हैं। इसे सभी मूल्यांकन केंद्र निदेशक को सूचित सुनिश्चित करने को कहा गया है, ठीक है। तो इस तरह से आपका जो रिजल्ट है वह मई के अंतिम सप्ताह में आएगा, 21 मई के बाद ही आएगा। जहाँ तक मेरा अनुमान है 31 मई और या फिर 1 जून इसी तरह से आएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जिस तरह से न्यूज़ आएगा मैं आपको बताते रहूँगा एंड जब रिजल्ट जारी होगा तो मैं आपको दिखा दूंगा किस तरह से रिजल्ट चेक करना है, ठीक है।